बच्चों, हमारी पोएम थर्ड चल रही है जिसका नाम है Coming. आज हम इसके Stanza Explanation करेंगे बच्चों। Stanza Explanation करने से पहले बच्चों हमारा जो फर्स्ट पार्ट है उसे हम रिकॉल करते हैं। हमने फर्स्ट पार्ट में फिलिप लर्किन सर के बारे में पढ़ा था। फिलिप लर्किन जो है वो पोएट लॉरिएट बन जाते, बट इन्होंने उसको डिक्लाइन कर लिया। फिलिप लर्किन जो है वो सुडोनिम से लिखते थे। फिलिप लर्किन जो है नॉवलिस्ट हैं, लाइब्रेरियन हैं, पोएट हैं। इनके कई सारे वर्क्स बाहर आए हैं, कई सारे वर्क्स को हमने पढ़ा है। और ये जो हमारी पोएम है ये भी एक कलेक्शन का पार्ट ही है, डिसीव्ड है। पूरा नाम आपको मेरे को बताना है कि कौन से कलेक्शन से है। हमारा फर्स्ट पार्ट आपको इसके लिए वापस देखना पड़ेगा। और मैं आपको बताऊं बच्चों, Coming जो पोएम है इसके बारे में हमने बात की थी। ये जो है ये एक सीजन चेंज को बता रही हैं। जो स्प्रिंग का सीजन है वो आ रहा है और उस टाइम बीइंग में क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं, उस टाइम बीइंग में क्या-क्या चीज़ें नई हो रही हैं, अनोखी हो रही हैं, बच्चों का क्या रिएक्शन है। आपने देखा बच्चे बहुत खुश हो रहे थे। पोएट को खुद को भी लगता है कि मुझे मेरा बचपना तो याद नहीं है, हो सकता है वो अच्छा हो बुरा हो, लेकिन मुझे अभी बहुत अच्छा लग रहा है। और सबसे बड़ी बात क्या है, पक्षी का आगमन। थ्रश जो पक्षी है वह जो है वह इंडिकेट कर रहा है लोगों को। लोग ब्रिक्स के जो मकान बने हुए हैं उनसे बाहर निकल के दौड़ के देखते हैं, अरे थ्रश पक्षी अगर गा रहा है तो it is an indication of coming of spring. तो यहाँ पे ये जो Coming है ये बहुत सारी होप्स लेके आया है। स्प्रिंग चेंज की होप है, फूलों के खिलने की होप है, बच्चों के खेलने की होप है और जो एडल्ट्स हैं उनकी बातें करने की होप है। तो हम ये कह सकते हैं कि Coming जो पोएम है वो अपने आप में अनोखी पोएम है। और आज हम इसके पार्ट सेकंड में जब स्टेंजा वाइज एक्सप्लेनेशंस कर रहे हैं तो हम इसे और अच्छे से समझेंगे। तो तैयार है मेरे साथ में बच्चों? सबसे पहले अपनी बुक्स उठाएं। क्यों? क्योंकि आप मेरे साथ साथ इसे रीड आउट करेंगे और जो इसके वर्ड मीनिंग्स हैं वो भी आपको राइट डाउन करने हैं। Because हम जब क्वेश्चन आंसर्स करते हैं, स्टेंजा बेस्ड क्वेश्चंस करते हैं, तो ये हमारी बहुत हेल्प करते हैं। We are taking our first stanza here. On longer evenings light chill and yellow. लंबी लंबी शामें, जिसमें हम क्या कह सकते हैं, लाइट थी, चिल, चिल मीन्स कूलनेस, बहुत ही ठंडी ठंडी लंबी लंबी ये शाम थी। क्यों? क्योंकि कौन सा मौसम चल रहा है बच्चों? सर्दियों का, विंटर का मौसम चल रहा था। बाथ्स the serene, यहाँ पे सेरीन का मतलब है शांति, एकदम शांत रह के ऐसे लग रहा था। इतना जो शामें होती हैं, जो संध्या का समय है वो बहुत ही शांत हो रहा है। फॉरहेड्स ऑफ हाउसेस, फॉरहेड्स का यहाँ पे मतलब है जो घरों के सामने का हिस्सा होता है।
फ्रंट पार्ट होता है घरों का, उसके बारे में बात की गई है। क्या बात की गई है? अ थ्रश सिंग्स। थ्रश कौन है यहाँ पे? एक काइंड ऑफ बर्ड है जो कि सीजन चेंज होने पे अपना एक सुमधुर गाना गा रही है और वही इंडिकेट कर रही है कि सीजन चेंज हो रहा है, स्प्रिंग is Coming. और यहाँ पे जब हम स्प्रिंग की बात करते हैं तो हम क्या देखते हैं? Laurel surrounded. It means laurel का मतलब होता है बच्चों कि एक ऐसा एवरग्रीन श्रब जो कि बहुत ही शाइनी चमकदार झाड़ी होती है। In the deep bare garden, कहाँ पे है ये बच्चों? In the looking in the most basic और नेचुरल फॉर्म में है ये। हम यहाँ पे बात करें बहुत ही मूल और प्राकृतिक रूप से जो लॉरियल है वो दिखता है और वहाँ पे उसका जो चेंज होना, मौसम का चेंज होना, यहाँ पे लॉरियल के ऊपर आए बदलाव को भी हमें बता रहा है। हमें जो थ्रश पक्षी है उसने जो सराउंडिंग्स दी है, उसने जो माहौल दिया है वो बहुत ही अच्छा बन पड़ा है। यहाँ पे देखिए, इट्स फ्रेश पील्ड वॉइस, कैसी बहुत ही सुमधुर, बहुत ही प्यारी सी आवाज में जो थ्रश है वो चहचहाना अपना गाना शुरू कर रहे हैं। Astonishing the brick work, astonishing का मतलब सरप्राइज करने वाला, ब्रिक वर्क्स मतलब कि the houses made of bricks. जो लोग घरों में ठंडक के मारे बंद पड़े थे, जैसे उन्होंने देखा कि जो थ्रश पक्षी है उनके गाने की आवाज आ रही है, उनके कानों में जैसे ही उस आवाज की गूंज सुनाई दी, वो अपने ईंटों के मकान से निकलकर बाहर आए और उन्होंने देखा कि यस, सच में ये तो थ्रश पक्षी के गाने की ही आवाज है और उन्हें बहुत ही अच्छा इंडिकेशन मिलता है, इंडिकेशन मिलता है सीजन चेंज का, इंडिकेशन मिलता है स्प्रिंग की Coming का। See in the next stanza, it will be spring soon. और क्या बात हो जाती है कि अब तो जल्दी ही स्प्रिंग का मौसम आने वाला है। It will be spring soon, इस लाइन को रिपीट किया गया है यहाँ पे। It will be spring soon, it will be spring soon and I whose childhood is a forgotten boredom. यहाँ पे फॉरगॉटन बोर्डम कहा गया है अनइंटरेस्टिंग टाइम पीरियड को। यहाँ पे एंड आई, यहाँ पे ये जो आई है ये पोएट अपने लिए यूज कर रहे हैं, लर्किन जो हैं वो अपने खुद के लिए यहाँ पे इसे यूज कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मैं एक बोर्डम लाइफ जी रहा था, बहुत ही उबाऊ जिंदगी जी रहा था। मुझे ऐसा लगता है मैं अपना जो बचपना है वो भूल तो गया हूँ, मेरे बचपन में क्या हुआ, लेकिन एक उबाऊ जिंदगी थी।
Feel like a child who comes on a scene. लेकिन अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब मैं बचपने की तरह जी रहा हूँ। It means मैं अपना बचपना वापस ला रहा हूँ, मैं अभी एक बच्चे की तरह महसूस कर रहा हूँ। क्या महसूस कर रहा हूँ? Who comes on a scene. अभी ये जो स्प्रिंग के आने के बाद में जितने भी परिवर्तन होंगे, कितने सुखद परिवर्तन होंगे, उन्हीं के लिए मैं अपने आप को तैयार कर रहा हूँ। ऑफ एडल्ट रिकाउंसिल, जो एडल्ट्स हैं वो रिकाउंसिल कर रहे हैं, तालमेल बैठा रहे हैं। Is there coming of indication of spring is here और not. Threshing की आवाज़ के बाद में कई बार उनमें बहस हो रही है। जो बच्चे हैं वो तो जॉयफुल हैं, बहुत खुश हैं, लेकिन जो एडल्ट्स हैं उनमें एक बहस हो रही है, लेकिन उस बहस का भी वो अंत करते हैं। एंड कैन अंडरस्टैंड नथिंग, उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आता है। But the unusual laughter and starts to be happy. यहाँ पे अनयूजुअल का बच्चों यहाँ पे है कि असामान्य रूप से अनकॉमनली हंसी छूट जाती है उन लोगों में, और साथ में हम क्या देखते हैं, and starts to be happy, और वो भी खुश रहना, हैप्पी हैप्पी रहना शुरू कर दे। तो ये एक बहुत ही छोटी सी पोएम है, लेकिन बहुत ही इम्पोर्टेंट पोएम हम कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं बच्चों कि दो स्टेंजा में ही इन्होंने हमें लाइफ जीना सिखा दिया है, इन्हें हमारे बचपन की यादें दिलानी सिखा दी है। इस पोएम ने हमें सिखा दिया है कि एडल्ट्स होके आप बहस भले ही कर लें, मिसअंडरस्टैंडिंग भले ही कर लें, लेकिन इन द लास्ट आपको खुशियाँ लेके आनी ही पड़ेगी। और ये सब आया है स्प्रिंग की वजह से, ये सब आया है थ्रश पक्षी की सिंगिंग की वजह से। तो जो पोएट लर्किन है, यहाँ पे हमने देखा कि पोएट लर्किन ने अपने आप को इन्वॉल्व किया है इसमें, अपने आप को भी शामिल किया है कि पता नहीं मेरा बचपना कैसा था, बट अभी जब बच्चों को देखता हूँ तो मुझे मेरा बचपना उबाऊ भले लगे, अभी बहुत अच्छा लग रहा है। तो बच्चों कैसी लगी ये पोएम? होप आपकी ज़िंदगी में भी कई चेंजेस लेके आएंगी। क्यों? क्योंकि अगर आपका मन खुश है तो हर मौसम जो है वो स्प्रिंग का है। It means be positive, be optimistic, हमेशा अच्छा सोचिए और अच्छे बने रहिए और इस पोएम के साथ बने रहिए। क्यों? क्योंकि हम नेक्स्ट पार्ट में लेके आएंगे question answers. Thanks to all of you.